हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Shilpa Ki Rasoi Se में। आज हम आपके लिए लेके आए हैं व्रत वाले ragda petic यानी आलू टिक्की चाट की रेसिपी। नवरात्रि के व्रत शुरू होने वाले हैं, तो चलिए बनाते हैं नवरात्रि के लिए कुछ स्पेशल चाट। तो हमने यहाँ पे लिए हैं एक कटोरी मूंगफली के दाने। इन्हें हम एक घंटे के लिए पानी में भिगो के रख देंगे, जिससे कि ये फूल जाएंगे। फिर हम कुकर में डाल के इसकी चार से पाँच सीटी ले लेंगे। आप चाहे तो इसमें नमक भी डाल सकते हैं उबालते वक्त। साथ ही में हम टिक्की बनाने के लिए कुछ आलू को उबाल लेते हैं। टिक्की बनाने के लिए हमें यहाँ पे sabudana के पाउडर की ज़रूरत होगी, तो हमने sabudana को मिक्सी में डाल के इस तरह से पीस लिया है दरदरा। इसमें हम दो चम्मच पाउडर ले लेंगे और इसे पानी डाल के धो लेंगे। तो इसमें जो भी गंदगी होगी वो निकल भी जाएगी और जो हमारे sabudana का जो पाउडर हमने बनाया है वो अच्छे से सॉफ्ट भी हो जाएगा। जब बात चल रही है चाट की, तो इमली की चटनी के बिना तो कोई भी चाट अधूरी होती है। तो हम इमली को फुला देते हैं। साथ में हम ग्रीन चटनी बना रहे हैं, तो हमने यहाँ पे लिया है हरा धनिया, हरी मिर्च, इसमें डाल देंगे हम आधा चम्मच जीरा और इसमें हम डालेंगे दो चम्मच दही। ये खट्टा वाला दही है, दही डाल रहे हैं इसलिए हमको इसमें नींबू डालने की ज़रूरत नहीं है। इसमें हम नमक डाल देंगे, व्रत वाला नमक का हम यूज़ करेंगे। तो ये तैयार है हमारी बहुत ही टेस्टी सी ग्रीन चटनी। बचे हुए दही में हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे और चीनी डाल देंगे। इसे अच्छे से फेंट लेंगे। इसका यूज़ हम करेंगे चाट में ऊपर से डालने के लिए। तो हमारा दही भी तैयार हो गया है। इमली हमारी भिगो के फूल गई है। अब हम इसको अच्छे से मैश करके छान लेते हैं और इसका जो पल्प है वो अलग कर लेते हैं। इमली की चटनी बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाला है, उसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे और जब हमारा जीरा क्रैकल हो जाएगा उसके बाद में जो हमने इमली का पानी छाना था वो हम इसके अंदर डाल देंगे। आप चाहे तो इमली के पानी को भी अलग से बॉईल करके फिर उसके ऊपर तड़का डाल सकते हैं या फिर आप इस तरह से भी बना सकते हैं। जब इसमें अच्छे से बॉईल आ जाएगा उसके बाद में हम बाकी की चीज़ें इसमें डालेंगे। तो अभी हम डाल रहे हैं इसमें नमक, साथ ही में हम इसमें डाल देंगे चीनी। तो दो बड़े चम्मच हम इसमें चीनी डालेंगे। आप चाहे तो इसमें गुड़ भी डाल सकते हैं। इसको तीखा करने के लिए हम इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और अच्छे से इसमें बॉईल आने देंगे। चूँकि हम व्रत के लिए बना रहे हैं तो हम इसमें काला नमक नहीं डाल रहे हैं, नहीं तो इसमें आप काला नमक भी डाल सकते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो लो जी, तैयार है हमारी इमली की चटनी। तो चलिए अब आलू की पेटीज यानी कि टिक्की बनाने की तैयारी करते हैं। तो हमने यहाँ पे दो बड़े उबले हुए आलू ले लिए हैं। इसे हम मैश कर लेंगे थोड़ा।
अब हम इसमें जो हमने sabudana गलाए थे, यानी sabudana का जो पाउडर हमने भिगोया था, वो इसके अंदर डाल देंगे। दो आलू में दो चम्मच पाउडर। अब हम इसमें डाल रहे हैं दो चम्मच अरारोट का पाउडर। थोड़ा सा नमक डाल रहे हैं और इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप चाहे तो इसमें धनिया और हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। तो हमारा टिक्की बनाने के लिए जो डो है वो रेडी हो गया है। इसे हम अलग कर देते हैं। अब हम रगड़ा की तैयारी करते हैं, यानी कि हम छोले तैयार कर लेते हैं। तो हमने जो पीनट उबालने के लिए रखे थे वो उबल के तैयार हो गए हैं। अब हम इसको फ्राई करते हैं। तो एक पैन में हम डालेंगे एक चम्मच तेल, या फिर आप इसमें घी भी डाल सकते हैं। उसमें हमने जीरा डाल दिया है। जब जीरा क्रैकल हो जाएगा फिर हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च और अदरक। कुछ लोग टमाटर भी खाते हैं व्रत में, तो आप इसमें टमाटर भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे उबले हुए मूंगफली के दाने। को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें डाल रहे हैं एक उबला हुआ आलू, जिसको हमने रफली मैश कर दिया था। अब हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले। तो हम यहाँ पे डाल रहे हैं लाल मिर्च पाउडर, नमक। अगर आप धनिया खाते हैं व्रत में तो आप धनिया पाउडर भी डाल सकते हैं। पहले हमने लाल मिर्च इसलिए नहीं डाली, अगर हम पहले डालते तो तेल में जल जाती, इसलिए हमने ऊपर से डाली है। अब हम इसमें पानी डाल देंगे और इसे अच्छे से बॉईल कर लेंगे।
अभी इसमें पानी पानी अलग जा रहा है तो हम इसमें थोड़ा सा गाढ़ापन लाने के लिए एक चम्मच अरारोट में थोड़ा सा पानी डालेंगे और फिर इसको डालेंगे। जैसे मंचूरियन में हम कॉर्नफ्लोर को डालते हैं ना, वैसे ही हम यहाँ पे अरारोट को डाल रहे हैं ताकि जो हमारा रगड़ा बन रहा है वो थोड़ा गाढ़ा बने। या फिर आप आलू को भी थोड़ा इस तरह से मैश कर सकते हैं, उससे भी हमारी जो ये रगड़ा है वो थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। तो हम इसमें डाल रहे हैं थोड़ा सा अरारोट का पानी। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसमें अच्छे से उबाल आने देंगे। ऊपर से ताज़ा कटा हरा धनिया डाल देंगे। तो लो जी, तैयार है हमारा रगड़ा यानी कि छोले। इसे आप ऐसे भी व्रत वाली पूरी या पराठों के साथ में इसका लुत्फ़ उठा सकते हैं। अब टिक्की बना लेते हैं। तो थोड़ा सा पोर्शन हाथ में लेके इस तरह से हम इसे शेप दे देंगे। हम इसे शैलो फ्राई कर रहे हैं, इसे डीप फ्राई नहीं कर रहे हैं। आप इसे चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। कुछ लोग व्रत में घी खाते हैं, तेल नहीं खाते। कुछ लोग तेल भी खाते हैं, मूंगफली का तेल शायद खाते हैं। तो आप जो भी खाते हैं आप उसमें से फ्राई कीजिए और उसी में आप सारी चीज़ों को बनाएं। आपके यहाँ पे व्रत में क्या-क्या नहीं खाया जाता और क्या-क्या खाया जाता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कुछ लोग व्रत में टमाटर भी खाते हैं, कुछ लोग नहीं भी खाते हैं। अगर आप टमाटर खाते हैं तो आप रगड़े में टमाटर भी डालें, बहुत अच्छा लगता है उससे भी। दोनों साइड से टिक्कियों को करारा होने तक हम अच्छे से सेकेंगे। जब भी आप इसे खाएं तो गरम खाएंगे तो अच्छा लगेगा, क्योंकि ठंडे होने के बाद में ये थोड़ी सॉफ्ट हो जाती है। तो अब इसे सर्व कर लेते हैं। तो प्लेट में हम पहले रखेंगे टिक्की, उसके ऊपर हम डालेंगे रगड़ा। अब ऊपर से डालेंगे जो हमने दही मीठा किया था, डाल देंगे हरी चटनी। ऊपर से डालेंगे हम हमारी खट्टी मीठी इमली की चटनी।
तो लो जी, तैयार है हमारी ragda petic चाट यानी आलू टिक्की चाट। नवरात्रि स्पेशल में ये रेसिपी मैं आपके लिए लेके आई। और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ। नौ दिन की नौ रेसिपी मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ। तो वही आप अपने घर वालों को sabudana खिला के बोर हो गए हैं और बना के भी बोर हो गए हैं तो आप ये मेरी रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत अच्छी लगेगी। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके यहाँ पे नवरात्र के व्रत में क्या-क्या नहीं खाया जाता है, ताकि मैं उसका आगे के वीडियोज़ में ध्यान रखूँ। और मैं आपके साथ में बहुत अच्छी अच्छी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जैसे व्रत वाले पनीर की रेसिपी, व्रत वाली रोटी और खमन, ढोकला, साथ में हम बनाने वाले व्रत वाली इडली। सो दोस्तों, मेरे साथ में बने रहिए और अपने अभी तक मेरे इस पेज को यानी Shilpa Ki Rasoi Se को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। फेसबुक पे देख रहे हैं तो मेरे इस पेज Shilpa Ki Rasoi Se को फॉलो कर लीजिए। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।